आज बापू के निर्वाण दिवस पर हम सभी एक महत्वपूर्ण अवसर के साक्षी बने हैं। आज हम सभी का सौभाग्य है कि राष्ट्रीय नमक सत्याग्रह स्मारक, उसका कार्य पूरा हो गया है। जिस वर्ष हम पूज्य बापू की 150वीं जन्म जयंती मना रहे हैं, उस वर्ष ये स्मारक देश को समर्पित की जा रहा है। साथियों, बापू ने जो विरासत देश और दुनिया को दी है, उससे हमारी भावी पीढ़ी समृद्ध होती रहे। इस कड़ी में आज दांडी का राष्ट्रीय नमक सत्याग्रह स्मारक भी जुड़ गया है। आज इस स्मारक के लोकार्पण पर मैं देशवासियों के साथ-साथ इसके निर्माण से जुड़े सभी कलाकारों, सभी श्रमिकों, उन सबको भी बहुत-बहुत बधाई देता हूं। साथियों, थोड़ी देर पहले इस स्मारक को विस्तार से देखने का मुझे अवसर मिला। 40 फीट की ऊंचाई पर दो हथेलियों और उस पर ढाई टन का सफेद चमकता हुआ स्फटिक नमक का प्रतीक, दो हाथों के नीचे गांधी जी की 15 फीट ऊंची प्रतिमा गांधी जी की आत्मिक शक्ति को दर्शाती है। साथ में 80 से अधिक सत्याग्रहियों की प्रतिमाएं ये स्मरण दिलाने के लिए हैं कि देश की आजादी में देश के कोने-कोने में करोड़ों लोगों ने तप और तपस्या की है। साथियों, दांडी मार्च को लेकर बहुत सारी बातें कही, पढ़ी और लिखी जा चुकी है। यहां म्यूजियम में भी उनको विस्तार से शब्दों और तस्वीरों के माध्यम से दर्शाया गया है। स्वदेशी के प्रति बापू का आग्रह हो, स्वच्छाग्रह हो या फिर सत्याग्रह, दांडी का ये स्मारक आने वाले समय में देश और दुनिया का महत्वपूर्ण तीर्थ क्षेत्र बन जाएगा, ये मेरा विश्वास है। इतना ही नहीं, पर्यटन की दृष्टि से भी दांडी और गुजरात को इस स्मारक से और ताकत मिलने वाली है। यहां जो झील बनाई गई है वो बहुत ही आकर्षक है और इसके अलावा यहां आकर पर्यटक उस ऐतिहासिक पल को खुद भी जी पाएं, उसे दोहरा पाएं, इसके लिए नमक बनाने की भी सुविधा यहां तैयार की गई है।
करीब 80 करोड़ रुपए की लागत से यहाँ दांडी हेरिटेज पथ बनाया गया है, जिसमें नई सड़कें और ठहरने की व्यवस्थाएं शामिल है।